Learn easy. Subscribe Learn Easy channel. Hello kids, welcome to learn easy channel. आज की कक्षा में हम सीखेंगे कर्ता कारक और कर्म कारक। तो चलिए शुरू करें।
बच्चों, आइए देखते हैं कर्ता कारक किसे कहते हैं। जो वाक्य में कार्य को करता है, जो वाक्य में कार्य को करता है, जो वाक्य में कार्य को करता है वो कर्ता कहलाता है। कर्ता वाक्य का वह रूप होता है जिसमें जिसमें कार्य को करने वाले का पता चलता है। जो भी काम को, जो भी वाक्य है उसमें जो काम कर रहा होता है वो कर्ता कहलाता है। और इसका विभक्ति चिन्ह जो है, विभक्ति चिन्ह विभक्ति चिन्ह जो है इसका ने होता है। कर्ता कारक का विभक्ति चिन्ह ने होता है। पर कभी-कभी ऐसा भी होता है कि इसमें विभक्ति जो है लुप्त हो जाती है, पर वो फिर भी कर्ता कारक होता है और विभक्ति जो है उसमें जो है लुप्त हो जाती है। बिना कर्ता के जो है आपको लगता है कि बिना कर्ता के कोई भी क्रिया जो है वो संभव नहीं होती। कोई भी क्रिया जब हम करते हैं किसी ना किसी के द्वारा ही की जाती है, उसको करने वाला तो ज़रूर होता है। तो क्रिया को करने वाला कर्ता कहलाता है। जैसे कि मोहन मोहन लिख रहा है। अब यहाँ पर ने विभक्ति का प्रयोग तो नहीं किया गया, मोहन लिख रहा है। अब यहाँ पे ने विभक्ति का प्रयोग नहीं है, पर फिर भी इसमें करता है। इस कार्य को करने वाला कौन है? मोहन है। हाथी, अब दूसरा वाक्य देखिए, हाथी झूम रहा है। अब इस वाक्य में भी विभक्ति चिन्ह तो हमारा ने नहीं लगा हुआ, पर फिर भी इसमें करता है, क्योंकि इस कार्य झूमने का काम कौन कर रहा है? हाथी कर रहा है। तो इसीलिए यहाँ पर हाथी जो है वो कर्ता कहलाएगा। आप जानते हो जो प्राकृतिक शक्ति या पदार्थ होते हैं उनमें भी कर्ता का रूप होता है। जैसे अब सूरज चमकता है, कोई उसको चमका तो नहीं रहा है। अब ये वाक्य देखिए, सूरज चमकता है। अब यहाँ भी क्रिया हो रही है, यहाँ पर भी क्रिया हो रही है और कर्ता भी है। कौन कर रहा है? सूरज जो है वो चमक रहा है, तो इसको चमका चमकने वाला कौन है? सूरज है। तो कर्ता यहाँ पर भी है, पर नई विभक्ति चिन्ह का यहाँ भी प्रयोग नहीं किया गया, पर यह प्राकृतिक रूप से अपने आप हो रही है ये क्रिया। जैसे बादल गरजते हैं, अब यहाँ देखिए बादल गरजते हैं। अब बादल गरज रहे हैं, गरजने की क्रिया कौन कर रहा है? बादल कर रहे हैं, पर वो ये क्रिया अपने आप हो रही है, ये किसी के द्वारा नहीं हो रही है, ये प्राकृतिक शक्ति के रूप में हो रही है, प्राकृतिक अपने आप हो रही है ये क्रिया। तो ये यहाँ पर भी करता है, सूरज यहाँ करता है, यहाँ बादल करता है, पर यहाँ पर और आपने देखा इन सभी वाक्यों में नए विभक्ति चिन्ह का प्रयोग नहीं हुआ। तो चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि किन किन वाक्यों में या कहाँ कहाँ पर नए विभक्ति चिन्ह का प्रयोग नहीं होता है और कहाँ पर नए विभक्ति चिन्ह का प्रयोग होता है। बच्चों, वर्तमान काल, भविष्य काल और भूतकाल की जो अकर्मक क्रियाएं होती हैं उनमें विभक्ति चिन्ह का प्रयोग नहीं होता। जैसे अब यहाँ देखिए, मोहन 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 पुस्तक पढ़ता है, पढ़ता है। अब ये कौन सा काल है बताइए ज़रा, कौन सा काल है ये? ये है वर्तमान काल। अब ये वर्तमान काल है, पर इसमें अब आप देखिए यहाँ पे नए विभक्ति चिन्ह का प्रयोग नहीं किया गया है। अब दूसरा आप वाक्य देखिए, जैसे रीना खेल खेलेगी। अब ये बताइए कौन से काल का वाक्य है? ये है भविष्य काल का वाक्य, यह है भविष्य काल का वाक्य। अब आप इसमें भी देखिए, इसमें भी नए विभक्ति चिन्ह का प्रयोग नहीं किया गया। अब सोहन गया था, सोहन गया था, ये है हमारा भूतकाल, ये है हमारा भूतकाल। और भूतकाल की ये है हमारी अकर्मक क्रिया, भूतकाल की ये अकर्मक क्रिया है। अब आप देखिए इन तीनों वाक्यों में क्रिया तो हो रही है, करता है, कौन है करता? इसमें पुस्तक कौन पढ़ रहा है? मोहन पढ़ रहा है। इसमें खेल खेलने का काम कौन कर रहा है? रीना कर रही है। इस वाक्य में कौन गया था? सोहन गया था। तो सभी वाक्यों में कर्ता तो है, सभी वाक्यों में कर्ता है, पर हमने कोई भी विभक्ति चिन्ह का प्रयोग नहीं किया इन वाक्यों में। विभक्ति चिन्ह का प्रयोग जो है वो सिर्फ भूतकालीन सकर्मक क्रियाओं में ही होता है। जो भूतकाल की क्रिया होती हैं पर वो सकर्मक होती हैं, उनमें ही जो इसके विभक्ति चिन्ह कर्ता का मैंने अभी बताया था, विभक्ति चिन्ह है ने, तो ने विभक्ति चिन्ह जो है वो सिर्फ भूतकाल की सकर्मक क्रियाओं में ही प्रयोग किया जाता है। इनमें कर्ता तो है पर यहाँ पर विभक्ति चिन्ह का प्रयोग नहीं किया गया। अब जैसे मैं आपको वाक्य बताती हूँ, सुरेश ने सुरेश ने आम खाया। अब आप देखिए यहाँ पर ने विभक्ति चिन्ह का प्रयोग किया गया है। ये भूतकाल क्रिया है और सकर्मक क्रिया भी है, तो इसीलिए यहाँ पर ने जो विभक्ति चिन्ह का प्रयोग किया गया है। अब एक और देखिए, माया ने यात्रा की। अब आप ये देखिए, ये भी हमारा जो है भूतकाल का वाक्य है और सकर्मक वाक्य है, ये सकर्मक क्रिया का प्रयोग किया गया है इसमें इसमें इसीलिए यहाँ पर भी ने जो हमारा विभक्ति चिन्ह है उसका प्रयोग किया गया है। तो अब आपको इसमें कर्ता कारक में हमें ध्यान रखने योग्य बात यह है, जो भी क्रिया को करता है वो कर्ता कारक कहलाता है, क्रिया को करने वाला कर्ता कारक होता है। और इसमें ने विभक्ति चिन्ह का प्रयोग सिर्फ भूतकाल की सकर्मक क्रियाओं में ही किया जाता है। वर्तमान काल, भविष्य काल और भूतकाल की अकर्मक क्रियाओं में विभक्ति चिन्ह का प्रयोग नहीं होता है। तो चलिए अब मैं आपको कुछ और उदाहरण देती हूँ जिससे आपको ये और अच्छे से समझ आ जाएगा। विकास ने फुटबॉल खेली, दिनेश ने पीड़ित की सहायता की, अमित ने पूरी किताब पढ़ ली, रामू ने अपने बच्चों को पीटा, मेरे मित्र ने मेरी सहायता की, अध्यापक ने विद्यार्थियों को डांटा, विकास ने एक सुंदर पत्र लिखा। बच्चों, अब तो आपको समझ आ गया होगा कि कर्ता कारक किसे कहते हैं। तो चलिए अब देखते हैं कि कर्म कारक किसे कहते हैं। क्रिया का प्रभाव या फल जिस संज्ञा या फिर सर्वनाम पर पड़ता है उसे कर्म कहते हैं। वह वस्तु या व्यक्ति जिस पर वाक्य में की गई क्रिया का प्रभाव पड़ता है उसे कर्म कह, वह कर्म कहलाता है या कर्म कारक कहलाता है। और कर्म कारक का विभक्ति चिन्ह जो है वो को कहला को होता है। विभक्ति चिन्ह इसका यहाँ लिख देती हूँ मैं, विभक्ति चिन्ह, विभक्ति चिन्ह कर्म कारक का है को। अब जैसे कि मैं आपको उदाहरण देकर बताती हूँ कि रंजन पुस्तक पढ़ रहा है, रंजन पुस्तक पढ़ रहा है। अब इस वाक्य में देखिए, रंजन पुस्तक पढ़ रहा है। इस वाक्य में क्रिया का आधार क्या है? पढ़ी जा रही है, क्या पढ़ी जा रही है? पुस्तक पढ़ी जा रही है। अब और वाक्य मैं आपको बताती हूँ, जैसे रीना ढोलक बजा रही है। अब आप यहाँ देखिए, इस वाक्य में रीना ढोलक बजा रही है। अब इन वाक्यों में यहाँ क्या पढ़ी जा रही है? पुस्तक। क्या बज रही है? क्या बजाई जा रही है? ढोलक बजाई जा रही है। तो आपने देखा कि ये इन वाक्यों में कर्म कारक है कि यहाँ पे क्या काम हो रहा है, यहाँ पुस्तक जो है पढ़ी जा रही है, यहाँ ढोलक बजाई जा रही है, जो कर्म हो रहा है, यहाँ पे काम किया जा रहा है। और ज़्यादातर जो है कर्म के साथ जो है कोई विभक्ति नहीं लगती है। ज़्यादातर वाक्यों में आप देखेंगे कि इनमें जो विभक्ति चिन्ह है उसका प्रयोग नहीं होता है, पर कभी-कभी कर्म के साथ जो है को विभक्ति चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। जैसे माँ ने बालक को समझाया। अब यहाँ पे देखो, माँ ने बालक को समझाया। अब समझाने की क्रिया हो रही है, तो यहाँ पे किसको समझाया जा रहा है? बालक को समझाया जा रहा है। तो अब आप देखेंगे कि इन वाक्यों में जब आपको अगर कर्म कारक पहचान करनी है कि किस तरीके से इसकी पहचान हो, तो आपको वाक्य में जो भी वाक्य होगा उसको वाक, वाक्य में आप क्या या किसे लगाकर प्रश्न करेंगे तो जो उत्तर मिलेगा वो आपका जो है वो कर्म कारक कहलाएगा। जैसे अब मैं आपको एक और उदाहरण देकर बताती हूँ। राम ने राम ने रावण को मारा। अब यहाँ पे भी देखिए, मारने की क्रिया हो रही है, किसको मारा? यहाँ पर उत्तर आ रहा है रावण को, ठीक है। यहाँ पे किसको समझाया? बालक को। तो यहाँ पे कर्म की पहचान जब हम करते हैं वो इसी तरीके से करते हैं कि, आ, कि अगर आप वाक्य में क्या या किसे प्रश्न लगाकर आ, जो भी प्रश्न करेंगे क्रिया के साथ, तो जो उत्तर मिलता है वो कर्म होगा। तो चलिए अब मैं आपको इसके कुछ और उदाहरण देकर बताती हूँ जिससे आपको ये और अच्छे से समझ आ जाएगा। गोपाल ने राधा को बुलाया। बड़े लोगों को सम्मान देना चाहिए। सीता ने गीता को बुलाया।
मेरे दोस्त ने कुत्तों को भगाया। अध्यापक छात्रों को पीटता है। बच्चों, कभी-कभी वाक्य में जो है दो कर्म एक साथ होते हैं। मुख्य उसको कहते हैं हम मुख्य कर्म और गौण कर्म। मुख्य कर्म जो मेन काम, काम जो वाक्य में हो रहा होता है उसको कहते हैं मुख्य कर्म, और दूसरा कर्म जो होता है वो गौण कर्म होता है। अब आप इन वाक्य में देखिए, माँ बच्चे को खाना खिला रही है, यहाँ है अध्यापक बच्चों को दंड दे रहा है। अब यहाँ पर गौण कर्म क्या है, यहाँ पर बच्चों को, यहाँ बच्चे को, यहाँ बच्चों को, ये है हमारे, ये दोनों जो है हमारे गौण कर्म हैं, ये दोनों हमारे गौण कर्म हैं। और यहाँ पर जो है ये खाना क्या खिला रही है, खाना, और क्या दे रहा है वो, दंड दे रहा है। यहाँ पे खाना और दंड ये हैं मुख्य कर्म, मुख्य कर्म है ये, क्योंकि वाक्य में कभी-कभी दो कर्म एक साथ आ जाते हैं, तो इसीलिए एक को ये जो हमारे क्रिया के साथ होता है, ये जो क्रिया है हमारी, खिलाना क्रिया है, यहाँ, यहाँ दंड देना क्रिया है, तो क्रिया के साथ जो कर्म हो रहा होता है, उस क्रिया के जो समीप होता है वो जो है हमारा मुख्य मुख्य कर्म होता है, और जो क्रिया से दूर होता है वो गौण कर्म होता है। और इसमें विभक्ति नहीं लगती है जो इसके साथ है। अब देखो क्रिया के साथ में जो कर्म हो रहा है उसमें विभक्ति नहीं है, और दूर जो गौण कर्म है उसमें को क्रिया, को विभक्ति लगाई गई है। तो जबकि गौण कर्म जो है वो क्रिया से दूर रहता है और उसमें कोई, उसमें विभक्ति का प्रयोग होता है, और मुख्य कर्म में विभक्ति का प्रयोग नहीं होता। तो चलिए अब तो बच्चों आपको समझ आ गया होगा कि कर्म कारक किसे कहते हैं।
आइए अब एक अभ्यास करें। प्रश्न एक, क्रिया का प्रभाव या फल जिस संज्ञा या सर्वनाम पर पड़ता है उसे डैश कहते हैं। तो बताइए बच्चों, क्रिया का प्रभाव या फल जिस संज्ञा या सर्वनाम पर पड़ता है उसे क्या कहते हैं? हमारे पास विकल्प हैं करण कारक, कर्ता कारक या फिर कर्म कारक। सोचिए जरा। बिल्कुल सही, कर्म कारक। प्रश्न दो, सुरेश डैश आम खाया। अब इस वाक्य को कर्ता कारक के द्वारा आपको पूरा करना है। आप बताइए यहाँ पर क्या आएगा, को, ने या फिर पर? बिल्कुल सही, यहाँ ने आएगा। सुरेश ने आम खाया। बहुत अच्छे। प्रश्न तीन, क्रिया करने वाले को डैश कहते हैं। बताइए बच्चों, जो क्रिया करता है उसे क्या कहते हैं? हमारे पास विकल्प हैं करण कारक, कर्म कारक या कर्ता कारक। बिल्कुल सही, कर्ता कारक।
राम पुस्तक पढ़ता है। अब इस वाक्य में पुस्तक क्या है? हमारे पास विकल्प हैं कर्ता कारक, कर्म कारक या फिर अधिकरण कारक। जी हाँ, बिल्कुल सही, कर्म कारक। प्रश्न पाँच, कृष्ण ने अर्जुन डैश समझाया। अब इस वाक्य में कर्म कारक का प्रयोग करते हुए हमें वाक्य को पूर्ण करना है। हमारे पास विकल्प हैं को, से, का। तो बताइए बच्चों, यहाँ क्या आएगा? बिल्कुल सही, को। कृष्ण ने अर्जुन को समझाया।
आज की कक्षा में इतना ही। अगली कक्षा में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए bye।
Learn easy. Subscribe Learn Easy channel.